हाई गाईज वेलकम टू माई चैनल मैं शुख बाफ फिर से एक नई वीडियो एक नई जानकारी में और आज की वीडियो है स्टाफ नर्स गॉर्मेंट जोब वेकेंसी के रिगार्डिंग जीहाँ स्टाफ नर्स नहीं भरती है लेटिस्ट रिकूरूट्मेंट है स्टाफ न क्या प्रोसेस है तो यह सारे डिटेल इस वीडियो में आपको देने वाली हूँ तो वीडियो को बिल्कुल भी इसके पना करें वीडियो पूरा देखें तो सबसे पहले हम बात करेंगी यह रिकूरूट्मेंट स्टाफ नर्स का कहां के लिए हैं मतलब यह नोटिफिकेशन कहां से जारी किया गया है तो यह notification जारी किया है SGPGIMS ने यानि संजे गांधी post graduate institute of medical science जो कि लखनव उत्तर प्रदेश में है तो यह notification SGPGIMS के दुआरा release किया गया है official website पर और यह जो recruitment है यह staff nurse की जो भरती है यह autonomous जो medical colleges है उनके लिए है यानि स्वशाशी राज्य चिकित्षा विद्याल्यों के लिए है UP के अंदर तो 14 different different जगों के लिए है 14 different different districts के लिए है तो उनके नाम मैं आपको बता देती हूँ जैसे अयोध्या, बस्ती, बहरिच, फिरोजाबाद, शाजापूर, इटाह, हर्दोई, गाजिपूर, देवरिया, फतेपूर, प्रतापगड, सिदार्थनगर, मिर्जापूर और जोनपूर तो इन different different जगों के लिए यह staff nurse भरती है staff nurse recruitment है जो autonomous medical colleges है अब बात करते हैं हम यहाँ पर total number of vacancies कितनी है तो total of number vacancies है 1,974 तो 1,974 total number of vacancies है अगर हम category wise देखें तो यहाँ पर SC के लिए है 415 ST के लिए है 39, OBC के लिए है 533 EWS के लिए है 197 और unreserved याने general के लिए है 79 तो total 1974 vacancy है बात करते हैं pay matrix की यानि के आपको कितनी salary दी जाएगी तो जो salary रहेगी वो level 7 की रहेगी तो यहाँ पर जो salary है वो 44,900 से लेकर के 1,42,400 है तो 44,900 से लेकर के 1,42,400 है जो कि monthly basis पर है यानि के पर मन्त आपकी salary रहेगी अब बात करते हैं यहाँ पर reservation की कि इतना reservation दिया जा रहा है तो women के लिए है 20% और दिव्यांग के लिए है 4% ex-servicemen के लिए है 5% और freedom fighters के लिए है 2% तो women अगर हैं तो 20% उन्हें ये erection दिया जाएगा और इससे साबित होता है कि जो vacancy है वो male और female दोनों के लिए है लेकिन यहाँ पर women के लिए अलग से 20% reserved रहेंगी जो seats रहेंगी वो reserved रहेंगी अब बात करते हैं application fees की यानि form फिल करेंगे जब आप ये online ही form आपको फिल करना होगा official website से करना होगा OBC के लिए और EWS के लिए रहेंगी 1180 रुपे और schedule cast और schedule tribes के लिए रहेंगी 708 रुपे तो general OBC और EWS के लिए 1180 है और SCST के लिए 708 application fees रहेंगी अब बात करते हैं age limit की तो age लेक लेते हैं तो 21 years से लेकर के 40 years तर के candidates इसके लिए apply कर सकते हैं minimum जो age रहेंगी वो 21 साल रहेगी और maximum जो age रहेंगी वो 40 साल रहेगी प्लस यहाँ पर age relaxation भी मिल जाएगा यानि age erection भी मिल जाएगा SCST OBC के लिए ठीके 3 years का age relaxation मिलेगा OBC candidates को और SCST को मिलेगा 5 साल का age relaxation और general के लिए जो age रहेगी वो 21 years से लेकर के 40 years तक रहेगी अब बात करते हैं education qualification की क्या education qualification होना चाहिए इस post के लिए staff nurse भरती के लिए तो BSC nursing complete होना चाहिए 4 years का आपका Indian nursing council से आपका जो college या institute है वो recognized होना चाहिए Indian nursing council से जहां से आपने BSC nursing किया है साथे साथ अगर आपने post basic basic nursing किया है तो भी आप इसके लिए apply कर सकते हैं post basic nursing आपका 2 years का complete होना चाहिए Indian nursing council से आपका college registered होना चाहिए institute जहां से आपने post basic basic nursing किया है साथे साथ आप registered nurse होने चाहिए इंडिया nursing council या state nursing council से अब इसमें जो जिन students ने जिन candidates ने GNM किया है वो भी apply कर सकते है general nursing midwifery अगर आपने ये diploma किया है तो भी आप इसके लिए apply कर सकते है आपका college इंडिया nursing council से recognized होना चाहिए plus आपको two years का यहाँ पर experience होना चाहिए देखें बेसी nursing में और post basic बेसी nursing में experience required नहीं था लेकिन अगर आप GNM है तो GNM के लिए दो साल का work experience आपके पास होना चाहिए कम से कम 50 bed के hospital में मतलब जिस hospital में आपने काम किया है वहाँ at least minimum 50 bed होने चाहिए तो अगर आपके पास दो साल का experience है और आपने GNM किया है तो भी आप इसके लिए apply कर सकते हैं साथी साथ आप भी registered nurse होने चाहिए किसी भी state और इंडिया nursing council से registered आपके पास registered nurse का certificate होना जरूरी है तो यह education qualification ती जो होने चाहिए और वही इसके लिए apply कर सकते हैं अब बात करेंगे हम यह आपर selection process के बारे में कि आपका जो selection है वो कैसे होगा तो selection के लिए आप एक test होगा जिसका नाम है CRT यानि common recruitment test और यह जो test होगा यह 100 marks का होगा 2 hours की duration आपको दिया जाएगा यानि कि 2 घंटे का आपको समय दिया जाएगा 100 marks का यह question paper आएगा और multiple choice question होगा यानि कि objective type होगा आपके पास एक question होगा 4 option होगे सही option पर आपको click करना है तो यह computer based test होगा यानि online ही आपका test रहेगा और objective type आपका question आएगा यानि MCQ questions आपके आएगे pattern की बात कर लेते हैं exam pattern क्या रहेगा तो 80% जो questions होगे वो related होगे आपकी nursing theory से यानि कि जो आपने BSC nursing में या post basic basic nursing में या GNM में जो पढ़ा है तो theoretical basis questions plus 20% जो questions आएगे वो practical knowledge के आएगे यानि कि जो practical work आपने किया है as a nurse तो उससे 20% question आएगे जिसमें 10% जो question होगे वो covid related work से होगे ठीक है साथे साथ इस question में कोई भी question paper में किसे भी तरह की negative marking नहीं होगी यानि कि कोई भी negative marking नहीं होगी कोई भी अंक आपका deduct नहीं किया जाएगा कोई भी marks आपके deduct नहीं किये जाएगा किसे भी गलत answers के syllabus आगर आप syllabus के बारे में detail में जाना चाहते हैं तो official website पर इसका पूरा syllabus आपको मिल जाएगा official website का link है www.sgpgims.org.in ये link आपको description box में भी मिल जाएगा video के description box में ये link आप देख सकते हैं ये था आज का वीडियो staff nurse recruitment के लिए UP के लिए I hope ये वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा अगर आप भी चाहते है staff nurse government job के लिए apply करना तो इसके लिए आप जरूर application form fill करें online application form ये आपको fill करने होंगे 10 फरवरी से ये application form already start हो चुके हैं तो अगर आप आप भी फिल करना चाहते हैं तो official website पर visit करें online application form fill करें और इस job के लिए apply करें I hope ये वीडियो आपके लिए helpful होगी वीडियो को जादा से लाइक करें शेर करें चानल को subscribe कर लिजे और ऐसी job updates के लिए तो जल्दी मिलती हूँ एक नए वीडियो में एक नए जार कानी में till then bye bye and take care